तो नमस्कार प्यारे किसान साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Desi Jamidar पे। तो किसान साथियों, आज हैं हम अपने एप्पल बेर के बाग में। तो किसान साथियों, ये प्लांट्स जो मेरे हैं ये लगभग 6 महीने के, ये 22-23 जुलाई के आसपास की इनकी प्लांटिंग थी। फ्रूटिंग है वो आप देख सकते हैं कि फ्रूटिंग का लेवल है वो क्या है।
और अब जो हमारे बेर हैं वो पकने लगे हैं। मैं आपको आज मतलब कंडीशन दिखाता हूँ कि अभी बेर की क्या कंडीशन। तो हमारे पास दो वैरायटीज़ हैं, एक तो जो एप्पल बेर ग्रीन वाला है और एक है जो कश्मीरी रेड एप्पल बेर है। तो ये अभी तैयार नहीं हुए हैं हमारे, लेकिन जो फ्रूटिंग का पैटर्न है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आप देखिए इन प्लांट्स की हाइट है वो बहुत कम है। ये लगाइए लगभग, अगर वैसे देखेंगे तो ये बहुत छोटी हाइट है। आप देखिए मेरे से आधे अभी तो ये फल के अंदर जो है वो झुके हुए हैं, क्योंकि फल है वो बहुत ज़्यादा उठा रखा है और मैंने इसके सपोर्ट में भी ये लकड़ियाँ वगैरह भर रखी हैं। तो ये देखिए फ्रूटिंग जो है वो बहुत अच्छी है। ये मेरा ग्रीन है, ये देखो फ्रूटिंग। ये मेरा टोटली प्योर ऑर्गेनिक है, इसमें कोई भी मैंने एक्स्ट्रा कोई पेस्टिसाइड वगैरह कोई छिड़काव नहीं किया है, ना यूरिया वगैरह का इस्तेमाल किया है। सारे जैविक जो चीज़ें हैं वो मैं इसके अंदर इस्तेमाल करता हूँ। ये देखिए आप साइज़ भी देखिए और आप फ्रूट भी देखिए कि कितना लगा हुआ है। अगर इस पौधे को मैं ये सपोर्ट ना दूं तो ये बिल्कुल टूट जाएगा, इसने इतने ज़्यादा फ्रूट उठा रखा है। और ये देखो साइज़, और ये देखो साइज़, बहुत ही ज़बरदस्त साइज़ है। प्लांट है वो 6 महीने के हैं। मैंने पहले फ्रूटिंग है वो इनसे ले ली के देखी जाएगी जो भी होगा, क्योंकि मेरे को ये था कि टूटेंगे तो टूटने के लिए मैंने सिर्फ सपोर्ट भरी है इनमें। अब जैसे मेरा ये प्लांट है, ये प्लांट ओवर फ्रूटिंग की वजह से मेरा सूख रहा है, तो या तो मैं इसको कट कर दूं या ये अपने आप फ्रूट नीचे झाड़ देगा और अपने अपने पत्ते भी लगभग सुखा लिए। ये देखो ये मेरा रेड एप्पल बेर है, साथ में बीच बीच में ग्रीन वाले ये वो हैं जो मेरे रेड के पौधे मर गए थे, तो मैंने उनकी रिप्लेसमेंट है वो साथ के साथ कर दी थी। तो रिप्लेसमेंट के लिए मेरे पास रेड था नहीं, तो मैंने ग्रीन में इनकी रिप्लेसमेंट जो है वो कर दी थी। ये मेरा सारा कश्मीरी रेड एप्पल बेर है। ये देखिए ये भी कश्मीरी रेड एप्पल बेर है और ये भी कश्मीरी रेड एप्पल बेर है। ये देखो तो क्वालिटी है वो फ्रूट की बहुत ही ज़बरदस्त है। और ये इस साइड जो मेरे हैं ये मेरे ग्रीन है, ये मेरे लगभग 600 के करीबन प्लांट हैं, 300-300 दोनों ही। मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ दिन पहले नील गायों ने भी मेरे यहाँ पे नुकसान जो है वो कर दिया था। मेरी जो बैरिकेडिंग है वो तोड़ के अंदर घुस गए थे, उन्होंने भी नुकसान कर दिया था। नहीं तो ये फ्रूट जितने नीचे लगे हुए हैं इतने ही फ्रूट यहाँ ऊपर तक लगे हुए थे, लेकिन नील गाय ने है वो खाया सो खाया, साथ में जो तोड़े हैं प्लांट्स वो अलग हैं। ये भी कश्मीरी रेड एप्पल बेर का है।
और ये मेरा ग्रीन एप्पल बेर का है सारा। ये मेरा 1 एकड़ में एप्पल बेर का प्लांट है। ये देखो, ये यहाँ से आगे मेरा नील गाय ने जो है वो नुकसान कर दिया है। मैंने टोटल जो 8 वायर हैं बार्ब्ड वो इसके यहाँ लगा रखे हैं, लेकिन उसके अंदर से भी मेरा घुस के और उन्होंने नुकसान कर दिया। उसके बाद से मैंने इसमें एक एक वायर और बढ़ा दिया था नीचे की तरफ, उसके बाद मेरे यहाँ पे नहीं होनी। तो ये देखो इन प्लांट्स पे एक भी बेर नहीं छोड़ा है उन्होंने। और ये देखो प्लांट्स तोड़ भी दिए थे। ये देखो इस साइड में जहाँ से वो घुसे थे उन्होंने यहाँ पे एक भी बेर नहीं छोड़ा, पूरे प्लांट्स में तोड़ फोड़ उन्होंने कर दी थी। तो ये मेरा पहले साल का ही मेरे को रिज़ल्ट है वो एप्पल बेर का बहुत सही लगा कि एप्पल बेर का प्लांट आपको पहले साल में ही, अगर मैं इन्हीं प्लांट्स को फरवरी मार्च में लगाता तो थोड़े से प्लांट और बड़े होते ही, अगर फरवरी मार्च एंड में लगते तो लगभग ये और बड़े होते प्लांट और अच्छी ग्रोथ देते। अब की बार ये मेरे को जो उम्मीद है, जो दूसरा अब मतलब अगली जनवरी में जो आएगा हमारे यहाँ फ्रूट इन्हीं दिनों में अगली बार, तो ये प्लांट्स काफ़ी बड़े हो चुके होंगे और ये बहुत बल्क में जो प्रोडक्शन है वो मुझे देंगे। ये देखो ये छोटे प्लांट है, बाद में रिप्लेसमेंट की हुई, ये देखो। और ये पहले के, ये देखो ऐसे लगे हुए फ्रूट्स। ये देखो प्योर जैविक है। ये मैंने मिट्टी चढ़ा रखी है इसकी जड़ों के पास में ताकि पौधा जो है वो टूटे ना। ये देखो कितनी कितनी मिट्टी मैंने इनके चढ़वा रखी है। नॉर्मल लेवल से अगर देखेंगे तो ये इतनी मिट्टी चढ़ा रखी है, साइड में जो है वो नॉर्मल लेवल। इसके बाद में अगर हम जाएं साइड में तो साइड में ये हमने हमारे जैविक गेहूं हैं वो लगा रखे हैं। ये हमारा जो नींबू का बगीचा है नींबू के साथ में लगा रखे हैं। ये 10 बाई 6 पे है नींबू भी हमारे, और एप्पल बेर भी जो हमारे 10 बाई 6 पे। ये हमारा नींबू का बाग है, नींबू के अंदर ही हमने गेहूं ले रखे हैं। इस गेहूं में जो अभी वर्मी कंपोस्ट, वेस्ट डिकम्पोज़र और जो अपना वर्मी वॉश और इसके साथ में जो अपना सिंपली जो है NPK का इफ्को का था उसका हमने इसमें स्प्रे किया है। अभी तक इसमें कोई मतलब पीलापन नहीं है, बिल्कुल जो फुटाव है वो बहुत अच्छा है। आप भी देख रहे हैं बिल्कुल हरे हैं। और ये हमारे सारे नींबू के साथ में पौधे हैं 10 बाई 6 पे। और इधर हमारा एप्पल बेर वाला जो है वो बाग है। और जो इससे आगे की तरफ है दोस्तों, वहाँ पे ये जो आगे वो हमारा सारा अमरूद का है।
तो एप्पल बेर की जो खेती है तो वो मुझे लगता है कि अगर कोई किसान भाई लगाता है तो पहले साल में ही जितना आपने खर्चा लगाया है वो आसानी से निकल सकता है। मेरे इसमें लगभग 1 एकड़ से ज़्यादा सेट है, ये 10 बाई 6 पे प्लांट्स हैं और लगभग इसके अंदर मेरे पास 600 पौधे हैं। 10 बाई 6 पे मेरे 600 पौधे, 300 मेरे पास कश्मीरी रेड एप्पल बेर के हैं और 300 ही मेरे पास ग्रीन एप्पल बेर के हैं। तो लगभग अगर एवरेज फ्रूटिंग की हम बात करें तो एक पौधे से एवरेज मेरे को 5 kg के आसपास आराम से मिल जाएगा। फ्रूटिंग का पैटर्न है वो भी देख सकते हैं, इतने पत्ते नहीं हैं जितने फ्रूट्स लगे हुए हैं। और साइज़ भी आप बेर का है वो देख पा रहे हैं, बहुत अच्छा, टेस्ट भी बहुत अच्छा है। ये मेरा टोटली जैविक है। तो किसान साथियों, अगर आप भी एप्पल बेर की खेती करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से मेरे को नहीं लगता कि कुछ हार्ड है इसके अंदर, बहुत ईजीली आप इससे मतलब अच्छा मुनाफा ले सकते हैं। 5 किलो भी अगर एक प्लांट से लगते हैं तो पहले साल में ही आपको 30 क्विंटल बेर मिलेंगे। 20 के भाव से भी अगर आप बेचेंगे, 20 के भाव से, तो भी आपको लगभग 60,000 रुपये के करीबन का जो है वो आसानी से प्राप्त हो जाएगा। उसके बाद आप इसको कट कर देंगे 1 फीट से, और आप उससे अगला मतलब एक 6 महीने जब ये फुटाव लेगा, दोबारा से तैयार होगा, तब तक आप इसके अंदर कोई सब्जी वगैरह की जो छोटी फसल होती है वो आसानी से एक बार ले सकते हैं। तो आज के वीडियो में किसान साथियों इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर कोई किसान भाई यहाँ विजिट करके देखना चाहता है तो देख सकता है। मेरा जो गांव है वो पपोसा है, जिला भिवानी है, डिस्ट्रिक्ट है जो मेरा वो भिवानी है, और जो स्टेट है, जो राज्य है वो मेरा हरियाणा है। तो ये मेरे एप्पल बेर का फार्म था। ऐसे ही मेरे गवावा का फार्म है, उसकी भी वो मेरे 1 साल के पौधे हो गए हैं। वो पिछली बार मेरे जनवरी के पहले वीक की प्लांटिंग थी, मेरे को उस टाइम पे नहीं पता था कि भाई अभी मतलब नहीं, लेकिन वो मेरे जो फुटाव वगैरह है वो बिल्कुल सही है। मैंने जनवरी में इसलिए कर दिए थे क्योंकि मेरे को उस टाइम जो मेरे खुद की वैकेशंस थी वो उसी टाइम पे थी, इसलिए मैंने उनको जनवरी में प्लांट कर दिया था। तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।